नमस्कार। हम अपने परिचित विद्यालय राजकीय मॉडल संस्कृति स्कूल नन्हेड़ा में हैं, डिस्ट्रिक्ट करनाल, हरियाणा में। और आज हमारे साथ ख़ास मुलाकात कार्यक्रम में एक ख़ास शख्सियत जो अ, अमेरिका में सेटल्ड हैं और बेसिकली भारत के रहने वाले यहाँ का जन्म है श्री वीरेंद्र कपूर जी। डॉक्टर वीरेंद्र कपूर जी, ये अमेरिका में स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट के हेड हैं और वहाँ जो जिम्मेदारियाँ इनकी हैं, जिस तरीके का काम करते हैं, वो हम इनसे जानेंगे और किस तरह से इनका अमेरिका में जाना हुआ, ये भी हम इनसे जानकारी लेंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
जी।
एक बार हमें बताएँ कि आपकी पैदाइश कहाँ की है और किस तरह से एजुकेशन आपका सफ़र किस तरीके का रहा है।
जी, मेरा जो जो पैदाइश है वो पटियाला से है, पटियाला पंजाब से और एजुकेशन मेरी उसके बाद बहुत एजुकेशन मैक्सिमम जो है वो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की रही, फिर देहरादून की रही।
Dehradun national institute for visually
Dehradun नहीं, देहरादून डीएवी कॉलेज, वहाँ से लॉ किया मैंने।
अच्छा जी अच्छा।
हाँ जी हाँ। और फिर उसके बाद प्रैक्टिस की मैंने, I was a practicing criminal lawyer लेकिन मन नहीं लगता था, मतलब सेटिस्फाइड नहीं था मैं।
अच्छा जी।
और प्रैक्टिस करनाल में करता था और फिर हाई कोर्ट चंडीगढ़ में प्रैक्टिस की
प्रैक्टिस कहाँ पे की है आपने? अच्छा जी अच्छा। क्या बात है जी।
और स्पेशलाइजेशन क्रिमिनल लॉ में थी।
जी।
लेकिन मन नहीं लगता था जिस तरह का यहाँ का <clears throat> रेड टेपिज़म था, वो छोटी छोटी बात में हर एक में आ, जो कोर्ट्स का रिश्वत लेना और इवन you know जो क्लर्क्स थे जब क्लाइंट्स आते थे तो हर हर पेशी पे उन्होंने पैसे लेने, डिमांड करने की क्लाइंट से कुछ दिला दो।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
So I was very much frustrated कि एक आदमी तो पहले से ही तंग होके आ रहा है, उसको हम यहाँ पे लूटते हैं, तो that was not right.
हम्म हम्म
तो I was not satisfied with the system और uh, मेरी ऑनेस्ट प्रैक्टिस थी कि मैं कभी क्लाइंट से दोबारा you know fees नहीं डिमांड करता था, that is how I was.
हम्म हम्म
लेकिन जो सिस्टम था वो पूरा इतना करप्ट था और फिर उन पे डेट्स पे डेट्स लगनी, जो लोग परेशान होते थे और परेशान होते थे। So I didn't like the system.
हम्म
तो तब लगा एक बार कि भाई यहाँ से कहीं निकल चलें।
हम्म
सो, वो कहते हैं ना कि जो डेस्टिनी बहुत बड़ा पार्ट प्ले करती है। So I went to Mussoorie, मेरे दोस्त थे वहाँ पे, मैंने कहा यार कुछ लग रहा है यहाँ से निकल चले, बहुत अच्छा नहीं लग रहा है। And you know he gave me motivation and all that. उसने कहा चलिए निकलते हैं। और हम लोगों ने दोनों ने उस समय लक ट्राई की, वीज़ा के लिए अप्लाई किया, टूरिस्ट वीज़ा के लिए अप्लाई किया यूएसए के लिए।
जी जी।
और as luck would have it मेरा वीज़ा लग गया और उनका वीज़ा नहीं लगा।
हम्म।
उन्होंने फिर आजकल वो ऑस्ट्रिया में सेटल्ड हैं, Bhaskar Doval, he was a good friend of mine. तो मेरा वीज़ा लग गया, यूएसए आए, यूएसए आके देखा, खर्चा वर्चा तो निकालना था जो किराए विराए का था, तो कहीं <coughs> रेस्टोरेंट में <coughs> बर्तन वगैरह मांजे।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो फ्रस्ट्रेटिंग पार्ट था कि बर्तन मांजने और फिर किसी पेट्रोल पंप पे काम करना और वो भी अंडर हैंड पैसे लेने।
हम्म।
तो मुझे लगा कि मेरी एजुकेशन तो और थी और ये चल किसी और तरफ रही है। एंड I came back, मैं वापस आ गया।
हम्म हम्म।
लेकिन आने से पहले I did some research over there कि यूएसए में अगर सेटल डाउन होना है तो क्या कर सकते हैं, अच्छे से सेटल डाउन होना हो लाइफ में।
जी जी।
एक तो यह था कि वहाँ आके बार एग्ज़ाम दिया जाए।
ये कब की बात है आप का जाना हुआ?
ये ये है अराउंड, जब मैं पहली बार गया था यूएसए, दैट वाज अराउंड 1996 पहली बार।
जी। ठीक जी।
फिर मैं वापस आ गया और आने के बाद, लेकिन वहाँ से सब इंफॉर्मेशन लेके आया, क्या किया जाए क्या ना किया जाए।
हम्म हम्म हम्म।
I think nineteen, I apologise, nineteen ninety seven, I am sorry.
जी।
तो यूनिवर्सिटी को कांटेक्ट किया तो वहाँ स्पेशल एजुकेशन का पता लगा, बड़ा बहुत ज़्यादा स्कोप है।
जी।
अब तो सोचा कि स्पेशल एजुकेशन में कुछ किया जाए।
हम्म।
सो, कुछ नहीं पता था स्पेशल एजुकेशन का यहाँ कहाँ क्या है कहाँ क्या नहीं है। फिर फाइनली किसी ने सुझाया कि यहाँ पे डॉक्टर गुप्ता हैं, आप उनसे मिलिएगा कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में, doctor Sushil Gupta, so he can guide you properly.
डॉक्टर सुशील गुप्ता। अच्छा जी। हम्म हम्म।
तो उन्होंने गाइड किया कि आप एडमिशन लीजिए यहाँ पे। और फिर मैंने बीएड में और एमएड दोनों कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से की। 2000 में पास आउट हुआ और हाँ जी, टू सर, क्योंकि उसके बाद फिर की मैंने, मतलब आने के बाद।
टू थाउज़ेंड में पास आउट हुए थे आप? जी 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 ठीक है। टू थाउज़ेंड वन में मेरी बीएड स्पेशल एजुकेशन है वहाँ की।
हाँ अच्छा जी, देखिए इट इज़ ए कोइंसिडेंस.
<laughs>
तो कमाल की बात वरना मुलाकात हो ही जाती है उस वक्त।
जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, मैं पास आउट हुआ और पास आउट होने के बाद फिर 2001 में हम लोग यूएसए गए, अपने डॉक्यूमेंट्स सब डिग्रीज वगैरह लेके।
हम्म। हम्म। जी।
वहाँ यूनिवर्सिटी को कांटेक्ट किया, यूनिवर्सिटी ने कहा कि ठीक है आपको एडमिशन यहाँ मिल सकता है मास्टर्स प्रोग्राम में विजुअल इम्पेयरमेंट में।
हम्म। जी।
और एडमिशन मिल गया ऑन द कंडीशन कि जितनी भी आपकी डिग्रीज हैं फिर वो इवेल्युएट करते हैं, वो वो देखते हैं कहाँ आप स्टैंड करते हैं कहाँ नहीं करते हैं, क्या क्रेडिट है क्या नहीं है, आपको और क्या करना है यहाँ की मास्टर्स को पूरा करने के लिए।
हम्म। हम्म हम्म
तो ऑलमोस्ट उसका बेनिफिट कोई ज़्यादा तो नहीं हुआ, लेकिन इतना ज़रूर हुआ कि वो जो जो इक्वलाइजेशन सर्टिफिकेट मिला उससे सैलरी में काफ़ी फ़र्क पड़ा कि इतने इन्होंने एजुकेशन यहाँ जो ले रखी है।
उससे वो स्पेसिफिक जो है वो यूनिट्स बने, जो फाइनली सैलरी पे जो स्टेप आते हैं, step one, step two, step three, step four, step five, step six, उसमें बेनिफिट हुआ।
हम्म हम्म। जी।
खैर coming back to the point, तो ऑलमोस्ट उनके एक या दो सब्जेक्ट्स को छोड़ के बाकी सब कुछ एज इट इज़ करना पड़ा। तो अब सुबह यूनिवर्सिटी जाते थे, शाम को चौकीदारी करते थे, वो जागते रहो वाली। तो वहाँ कहा मैंने उनको, जो जब जॉब लेने लगा, मैंने कहा जी मुझे एक रिक्वेस्ट है, मैं पढ़ता भी हूँ, तो कोई ऐसी जगह जॉब दे दीजिएगा जहाँ पे स्ट्रेस कम हो और मैं पढ़ भी सकूँ, यूनिवर्सिटी का काम कर सकूँ।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उन्होंने एक बिल्डिंग के अंदर जो हेल्थ डिपार्टमेंट की थी, लोग पाँच बजे चले जाते थे, चार से बारह मेरी जॉब होती थी। तो विद their cooperation also उनका बड़ा रोल रहा। सो छः बजे के करीब मैं अपनी किताबें खोल लेता था, तो जितना होमवर्क था अपना यूनिवर्सिटी का वहीं बैठ के पूरा करता।
हम्म हम्म, अच्छा अच्छा।
तो जॉब की जॉब हो जाती थी, काम का काम हो जाता था।
क्या बात।
फिर घर आते थे, फिर सुबह जॉब, फिर ये ये पढ़ाई चलती रही। फिर वहाँ के कुछ एग्ज़ाम्स थे जो क्लियर करने ज़रूरी थे, वो क्लियर किए। वो सब क्लियर करने के बाद after two years I was in a position to get the government job.
हम्म।
तो फिर विजुअल इम्पेयरमेंट में मुझे वहीं अलामीडा काउंटी थी, वहाँ पे जॉब मिल गई, बट विद द कंडीशन कि आपको कोर्स वर्क पूरा करना पड़ेगा, अगर आप नहीं करोगे तो you know निकाल देंगे।
हम्म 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 हम्म,
आ, और वहीं पे एक बेनिफिट ये हुआ कि उस समय जब जॉब के लिए एप्लीकेशन दी गई थी तो एक एक अच्छा प्रोविज़न था उस टाइम कि क्या आप ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, परमानेंट रेजिडेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं क्या नहीं करना चाहते हैं।
जी।
क्यों नहीं करना चाहते हैं? तो <clears throat> अंधा क्या चाहे, दो आँखें और क्या।
हम्म हम्म
तो वो अप्लाई हुआ और उसके बाद पढ़ते भी रहे, काम भी करते रहे, पढ़ते भी रहे, काम भी करते रहे, और पूरे सात साल लग गए वहाँ पे फुल्ली जो है एजुकेशन को कंप्लीट करने में, जिसमें मैंने एक मास्टर्स विजुअल इम्पेयरमेंट में की, एक मास्टर्स ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी में की, और फिर उसके बाद पीएचडी की कंप्लीट।
हम्म। जी। ठीक।
तो सात साल हम लोग स्पेशल एजुकेशन में, हाँ जी, वही विजुअल इम्पेयरमेंट में ही थी, स्पेशल एजुकेशन में, और वो था जो ब्रेल राइटिंग स्पीड पे थी कि उसको कैसे जो है इंक्रीज़ किया जा सकता है।
पीएचडी किस अच्छा स्पेशल कौन सा एरिया स्पेसिफिक एरिया? क्या बात। एम एड स्पेशल एजुकेशन में मैंने भी ब्रेल पे ही काम किया है।
अच्छा जी, वाह,
<laughs> वाह जी।
राइट राइट। तो हाँ, बस अब फिर उसके बाद धीरे धीरे पहले तो क्लास में टीच करते थे, फिर धीरे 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 you know with the experience and all that, जब
जी।
वैकेंसी अराइज हुई तो फिर अब मैं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हूँ स्पेशल एजुकेशन में ही।
हम्म हम्म
तो अब लाइफ ज़रा पहले से बेटर है, लेकिन सात साल जो थे पूरे ज़मीन पे सोए, वैसे ही गुजारे।
हाँ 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 हाँ।
तो मैडम कहती थी कभी कभी आप जो है वो बाकियों की तरह बेड ले लो। मैंने कहा नहीं, ये पढ़ रहे हैं ना तो पढ़ने में थोड़ा शरीर को कष्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म।
इसी बीच एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि एक एग्ज़ाम था जो क्लियर करना था, बहुत ज़रूरी था मैथ का, उसी में जिसमें स्टैट्स था, जिसमें कैलकुलस थी, इंटीग्रल डिफरेंशियल और ट्रिग्नोमेट्री थी, वो सब उसको क्लियर करना ज़रूरी था
जी। हम्म। अ, अपने जो अच्छा, डिप डिप जी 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 जी।
एजुकेशन के लिए, हाँ जॉब के लिए, जॉब के लिए। तो अब वहाँ की जो पढ़ाई थी, मतलब जो मैथ का पढ़ाने का तरीका दूसरा है, इंडिया में पढ़ाने का तरीका दूसरा था। तो मैंने मिसेस को कहा कि मैं इंडिया जाके जो है इसको, जो मेरे प्रोफेसर हैं उनसे पढ़ूँगा।
हम्म।
तो कहने लगी कहाँ जाओगे आप, <coughs> यहाँ भी तो टीचर्स हैं। <coughs> मैंने कहा नहीं, समझ मुझे वहीं से आएगी जहाँ से पहले समझ में आई थी।
हम्म हम्म
तो एक प्रोफेसर चुग थे, उनको खोज निकाला गया और कि कहाँ है कहाँ नहीं, रिटायर हो चुके थे ऑब्वियसली। उनसे मैंने पूछा, कॉल की, फ़ोन नंबर लिया कि मैं आ जाऊँ गुरुजी आपके पास? कहते आ जाओ, बिल्कुल आ जाओ। तो उन्होंने रहने वहने का अरेंजमेंट पहले कर दिया था, वो सब हो गया था। बस तीन महीने रहा जी फिर मैं इंडिया, और उस पूरी तैयारी करी, सब कुछ किया और फिर वापस गए तो एग्ज़ाम फटाक से you know clear हो गया।
हम्म हम्म हम्म
तो वो भी एक एक टाइम ऐसा था जो इम्पोर्टेंट था, क्योंकि अगर वो एग्ज़ाम पास नहीं होता तो ये पूरा का पूरी मेहनत की हुई बेकार हो जाती।
हम्म
वेल, फिर आगे चलते हैं। उसके बाद अब फिर जब टाइम आया मकान लेने का, तो फिर छः एकड़ में फिर मैंने मकान लिया वहाँ पे, और बस अब लाइफ अच्छे से गुजर रही है जी।
हम्म वाह।
That is all about it. हाँ जी,
तो अच्छा आपका जैसे यहाँ का जन्म है और बहुत अलग अलग जगह पे पटियाला में पैदाइश होती है कुरुक्षेत्र में स्टडी और देहरादून में मसूरी में आप रहते हैं करनाल में प्रैक्टिस करते हैं चंडीगढ़ भी प्रैक्टिस करते हैं।
एजुकेशन, हाँ जी, हाँ जी, जी। जी जी,
तो ये बहुत बड़ा एरिया है और फिर सीमाओं को पार करके देश की सरहदों को और आप दूर चले जाते हैं।
हाँ जी।
मुझे ना थोड़ा सा ये कि जो इंटरेस्टिंग है कि आपको यहाँ पे कौन सी जगह ज़्यादा आकर्षित करती थी अपनी तरफ खींचती थी?
देखिए, आज भी मैं कहता हूँ जो एजुकेशन, जो बेसिक एजुकेशन है वो इंडिया की बेस्ट है।
हम्म।
आज भी ये बात है। यूएसए में हायर एजुकेशन बेटर है, इंडिया की जो बेसिक एजुकेशन है वो बेटर है।
हम्म।
जो बेस यहाँ बनता है वो वहाँ के स्टूडेंट का बेस नहीं बन पाता।
वापस जो खींचती थी बातें वो ऑब्वियसली यहाँ की कल्चर, यहाँ के लोगों का प्यार, प्रेम, ये हमेशा खींचता ही रहा। वहाँ लोगों के पास टाइम नहीं होता है। यहाँ आप देखिए आए हैं, घूम रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, आपके पार्क में भी घूम रहे हैं।
हम्म
तो ये जो मोनोटनी है ना, उसको ब्रेक करना बड़ा ज़रूरी होता है।
हम्म हम्म
मैं समझता हूँ जो अमेरिकन्स हैं उनका एक डिफरेंट वे है, वो भी तोड़ते हैं मोनोटनी को।
हम्म
जब बर्न आउट हो जाते हैं तो बीचेस पे चले जाते हैं, और जगह जाते हैं, वहाँ पे कुछ देर वो कुछ दिन रह के फिर आते हैं कि बर्न आउट ना हो जाए।
जी। हम्म हम्म।
हमारा जो पैशन है वो चूँकि मैं बिलोंग इंडिया को करता हूँ तो इंडिया आना ज़्यादा अच्छा लगता है, अपने मित्रों से मिलना, रिलेटिव से मिलना, बातें करना, हंसना, तो वो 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 जो मोनोटनी है मेरी इस ढंग से टूटती है। तो हर एक का लाइफ को एंजॉय करने का तरीका अलग अलग है, मेरा ये है।